देश हित की बात मातृभूमि न्यूज के साथ।
खाद की कालाबाजारी की रोकथाम के लिए छबड़ा पहुँचे अधिकारी। छबड़ा कस्बे में चल रही खाद की कालाबाजारी की रोकथाम को लेकर सोमवार को कृषि विभाग बारान के उपनिदेशक छबड़ा पहुँचे तथा यहां उन्होंने कस्बे के समस्त खाद विक्रेताओं के साथ बैठक कर विभिन्न मुद्दों व समस्याओं पर चर्चा की तथा बाद में भारतीय किसान संघ के सदस्यों से भी चर्चा कर समस्याओं का समाधान करने का आश्वासन दिया। भाजपा कार्यालय पर बिरसा मुंडा जयंती मनाई। छबा भाजपा कार्यालय पर सोमवार को विधायक प्रताप सिंह सिंघवी के मुख्य आतिथ्य में बिरसा मुंडा जयंती मनाई गई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 15 नवंबर बिरसा मुंडा जयंती को गौरव महोत्सव के रूप में मनाने का निश्चय किया। इस अवसर पर भाजपा कार्यालय छबा पर बिरसा मुंडा जयंती पर भील समाज के जिला अध्यक्ष जगदीश भील, पूर्व सरपंच कौशल भील, राधेश्याम भील घाटाखेड़ी, पूर्व रीडर रामगोपाल वर्मा आदि ने समाज के लिए बिरसा मुंडा द्वारा किए गए कार्य को विस्तार से बताया। पेंशनधारियों की मीटिंग आयोजित। एयू बैंक में बचत खाता खोलने के लाभ बताए। छबड़ा स्थानीय पेंशनर्स भवन में छबड़ा के पेंशनधारियों की एक मीटिंग सोमवार को आयोजित की गई। बैठक की अध्यक्षता हरीश पाठक ने की एवं मुख्य अतिथि के रूप में एयू बैंक छबड़ा के ब्रांच रिलेशनशिप एम्बेसडर मुकेश के सक्सेना उपस्थित रहे। गांव में डेंगू के मरीज सामने आने के बाद भी प्रशासन नहीं दे रहा कोई ध्यान। छबड़ा छबड़ा उपखंड के मुंडला गांव के ग्रामीणों ने पूर्व पंचायत समिति सदस्य सुनीता गालव के नेतृत्व में पूर्व जिला अध्यक्ष कांग्रेस को ज्ञापन देकर गांव में लगातार डेंगू के मरीज सामने आने के बाद भी चिकित्सा विभाग द्वारा ध्यान नहीं देने से अवगत कराया है। पूर्व पंचायत समिति सदस्य सुनीता गालव के अनुसार मुंडला गांव में पिछले कई दिनों से डेंगू ने अपने पैर पसारे हुए हैं, लेकिन प्रशासन व चिकित्सा विभाग द्वारा कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है। अभी तक आठ से दस डेंगू पीड़ितों को कोटा रेफर किया जा चुका है एवं दो मरीज अभी भी कोटा भर्ती है, लेकिन प्रशासन मूक दर्शक बनकर बैठा हुआ है। इस पर निजामुद्दीन खान ने तुरंत प्रशासनिक अधिकारियों से वार्ता कर आश्वासन दिया कि संपूर्ण गांव की जांच कर डेंगू की रोकथाम की जाएगी। लक्ष्मीपुरा गांव में सिलाई और ब्यूटी पार्लर प्रशिक्षण का हुआ समापन। छबड़ा सामाजिक न्याय अधिकारिता विभाग बारान के तत्वाधान में प्रगति संस्थान की ओर से नवजीवन योजना अंतर्गत छबड़ा के निकटवर्ती ग्राम लक्ष्मीपुरा में सिलाई और ब्यूटी पार्लर प्रशिक्षण का समापन सोमवार को किया गया। प्रगति संस्थान के कार्यक्रम प्रभारी रवि सुमन के अनुसार नवजीवन योजना अंतर्गत चयनित जातियों का सर्वे के आधार पर ग्राम लक्ष्मीपुरा में 50 महिलाओं का चयन कर 25-25 महिलाओं के बीच बनाकर सिलाई एवं ब्यूटी पार्लर प्रशिक्षण दिया गया। बारान झालावाड़ सांसद दुष्यंत सिंह ने भाजपा का दुपट्टा पहनाकर कर भाजपा में कराया शामिल। बारान सांसद कार्यालय पर सांसद दुष्यंत सिंह की उपस्थिति में मुस्लिम समाज के विभिन्न सामाजिक संगठनों से जुड़े लोगों ने अल्पसंख्यक मोर्चा नगर अध्यक्ष शाहिद पठान के नेतृत्व में भाजपा का दामन थामा। भाजपा में शामिल होने वाले लोगों में रईसुद्दीन शेख, वसीम मोहम्मद, साजिद अली, मोहम्मद अशरफ, इंसाफ अंसारी, खलील भाई, सोनू खान, बब्बू भाई कारपेंटर व सद्दाम मंसूरी आदि उपस्थित थे। छबड़ा से हिमांशु शर्मा की रिपोर्ट।